हेलो डियर स्टूडेंट तो आज हम आपके क्लास एट का जो थर्ड चैप्टर था, अंधेर नगरी, उसका पहला दृश्य और दूसरे दृश्य में जो है हम आधा जो है पढ़ चुके तो हम आगे जो है इसका, इस वीडियो में आगे जो है हम पढ़ेंगे। हम यहाँ तक पढ़ चुके थे कि महाराज जो है गुलाम का भिश्ती भिश्ती जो है वो कहता है कि महाराज गुलाम का कोई कसूर नहीं है। कसाई ने मशक इतनी बड़ी बना दी थी कि उसमें पानी ज़्यादा आ गया। मशक मतलब होता है चमड़े का बना हुआ बर्तन, बहुत बड़ा बर्तन जिसमें जो है पानी रखा जाता हो। तो वही जो है भिश्ती कहता है कि मेरा कोई कसूर नहीं है, कसाई ने मशक इतनी बड़ी बनाई थी कि उसमें जो है पानी ज़्यादा आ गया। राजा अच्छा भिश्ती को निकालो, कसाई को लाओ। नौकर भिश्ती को निकालते हैं और कसाई को ले आते हैं। यानी राजा कहता है कि भिश्ती को जाने दो और कसाई को पकड़ के ला। तो नौकर जो होते हैं वो भिश्ती को जाने देते हैं और कसाई को पकड़ कर लाते हैं। राजा, क्यों रे कसाई, तूने ऐसी मशक क्यों बनाई? कसाई, महाराज, गडरिये ने ऐसी बड़ी भेड़ मेरे हाथ बेची कि मशक बड़ी बन गई। राजा अच्छा कसाई को निकालो, गडरिये को लाओ। कसाई निकाल, निकल, निकाला जाता है, गडरिया लाया जाता है। यानी कि जब कसाई को पकड़ कर लाया जाता है तो राजा कहता है, क्यों रे कसाई, तूने इतनी बड़ी, तूने ऐसी मशक क्यों बनाई? तो कसाई कहता है कि महाराज गणनीय ने, यानी जो भेड़ बकरी चला बकरी जो है चराते हैं, उन्हें क्या कहा था? गड़िया। तो वही कहता है कसाई कि महाराज गड़िए ने जो है मुझे इतनी बड़ी बकरी, भेड़ जो है बेची थी कि उसमें जो है मशक बड़ी बन गई। तो महाराज कहता है, राजा कहता है कि कसाई को निकाल दो और गड़िए को पकड़ कर लाओ। तो सिपाही जो होते हैं, नौकर जो होते हैं, वो गड़िए को जो है पकड़ कर लाते हैं। राजा, क्यों रे गड़िए, ऐसी बड़ी भेड़ क्यों बेची? गड़िया, महाराज उधर से कोतवाल की सवारी आई, भीड़ भाड़ के कारण मैंने छोटी बड़ी भेड़ का ख्याल ही नहीं किया, मेरा कुछ कसूर नहीं। यानी राजा कहता है गड़िए से कि गड़ी, क्यों रे गड़िए, तूने इतनी बड़ी भेड़ क्यों दी, क्यों बेची? तो गड़िया कहता है कि महाराज उधर से कोतवाल की जो है सवारी आई और उसमें जो है बहुत ज़्यादा भीड़ थी, उस वजह से तो मैंने भीड़ के कारण जो है छोटी बड़ी भेड़ नहीं देखी, उसका ख्याल नहीं किया और इसमें जो है मेरा कोई कसूर नहीं है। राजा, इसको निकालो, कोतवाल को पकड़ कर लाओ। कोतवाल को पकड़ कर लाया जाता है। राजा, क्यों रे कोतवाल, तूने सवारी धूमधाम से क्यों निकाली? कि गड़िए ने घबरा कर बड़ी भेड़ बेच दी।
यानी राजा कहता है कि गड़िए को जाने दो और कोतवाल को पकड़ कर लाओ। कोतवाल को पकड़ कर जब लाया जाता है तो राजा कोतवाल से कहता है, क्यों रे कोतवाल, तूने अपनी सवारी इतनी धूमधाम से क्यों निकाली, जिसकी वजह से जो गड़िया है वो घबरा कर बड़ी भेड़ बेच दी। यानी गड़िए ने जो है घबरा कर बड़ी भेड़ को बेच दिया। कोतवाल, महाराज, मैंने को, मेरा कोई कसूर, मैंने कोई कसूर नहीं किया। राजा, कुछ नहीं, ले जाओ कोतवाल को, अभी फांसी दे दो। सभी कोतवाल को पकड़ ले जाते हैं। यानी कोतवाल कहता है कि महाराज, मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। तो राजा कहता है कि कुछ नहीं, तुम यानी कि कोई बात तुम्हारी नहीं सुनी जाएगी। और फिर कहता है अपने सिपाहियों से कि इसे ले जाओ, इसे फांसी दे दो, यानी उसे जो है फांसी की सज़ा सुनाता है। तो सारे लोग जो है कोतवाल को पकड़ कर ले जाते हैं। अब देखिए आपका यहाँ पे तीसरा दृश्य शुरू होता है। गोवर्धन दास, गुरुजी ने महको नाहक यहाँ रहने को मना किया था, हम सॉरी हमको नाहक यहाँ रहने से मना किया था। माना कि देश बहुत बुरा है, पर अपना क्या खाते पीते मस्त पड़े हैं। चार सिपाही चारों ओर से आकर उसको पकड़ लेते हैं। सिपाही, चल बे चल, मिठाई खाकर खूब मोटा हो गया, आज मज़ा मिल, मिलेगा। गोवर्धन दास घबरा कर, अरे यह आफत कहाँ से आई? अरे भाई, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो मुझे पकड़ते हो? यानी गोवर्धन दास जो है वो बड़ा बैठा हुआ मिठाई खाते रहता है और कहता है कि गुरुजी ने जो है हमें नाहक ही यहाँ पर रहने से मना किया था। माना कि जो देश है वो बुरा बुरा है, लेकिन हमें क्या था, हमें यहाँ पे खाना पीना था और मस्त से पड़े रहना था। उसके बाद चार सिपाही आते हैं, उसको पकड़ कर ले जाते हैं और सिपाही कहते हैं कि चल बे चल, बहुत मिठाई खा कर तू खूब मीठा हो गया, खूब मोटा हो गया है, अब चल तुझे मज़ा मिलेगा, यानी कि सज़ा मिलेगी। गोवर्धन दास कहता है घबरा कर कि अरे ये क्या आफत है, मैंने तुम लोगों का क्या बिगाड़ा है, मुझे क्यों पकड़ते हो? सिपाही, बात यह है कि कल कोतवाल को फांसी का फंदा बड़ा निकला, क्योंकि कोतवाल साहब दुबले पतले हैं। हम लोगों ने महाराज से अर्ज की, इस पर हुक्म हुआ कि किसी मोटे आदमी को फांसी दे दो, क्योंकि बकरी मरने के अपराध ही अपराध में किसी न किसी को सज़ा होनी ज़रूरी है, नहीं तो न्याय ना होगा। गोवर्धन दास चिल्लाता है, सिपाही उसे पकड़ ले जाते हैं। यानी जब गोवर्धन दास कहता है कि मेरा क्या कसूर है, मुझे क्यों पकड़ कर ले जा रहे हो, तो सिपाही कहते हैं कि बात यह है कि कल कोतवाल को फांसी दी जानी थी, लेकिन जो फांसी का फंदा था वो बड़ा बन गया और जो कोतवाल साहब है वो दुबले पतले हैं। और जब हम लोगों ने महाराजा से ये बात बताई तो राजा ने हुक्म दिया कि किसी मोटे आदमी को पकड़ लाओ, क्योंकि बकरी के मरने के अपराध में किसी न किसी को जो है सज़ा देनी ज़रूरी है, क्योंकि अगर सज़ा नहीं दी गई तो अब न्याय जो है नहीं होगा। उसके बाद गोवर्धन दास चिल्लाता है, लेकिन जो सिपाही होते हैं उसे पकड़ कर ले जाते हैं। गोवर्धन दास, हाय बाप रे, मुझे बेकसूर ही फांसी देते हैं। सिपाही, अरे चुप रह, राजा का हुक्म भला नहीं टक, भला कहीं टल सकता है। गोवर्धन दास, हाय मैंने गुरुजी का कहना न माना, उसी का यह फल है। गुरुजी कहाँ हो, बचाओ गुरुजी बचाओ। यानी कि गोवर्धन दास कहता है रोते हुए, यानी अफसोस करता है कि हाय बाप रे, मुझे बेकसूर यानी बिना कोई गलती की मुझे जो है फांसी दी जा रही है। सिपाही कहते हैं अरे चुप रहे, महाराज का हुक्म है और महाराज का हुक्म कहीं टल सकता है। उसके बाद गोवर्धन दास कहता है अफसोस करते हुए कि हाय मैंने जो है गुरुजी का कहना नहीं माना, इसी का जो ये फल है, यानी इसी के लिए जो है मुझे ये सज़ा मिल रही है। उसके बाद वो चिल्लाता है गुरुजी आप कहाँ हैं, मुझे आकर बचाओ गुरुजी गुरुजी। उसके बाद महंत यानी महात्मा जी जो है आकर, अरे बच्चा गोवर्धन दास, तेरी ये क्या दशा है। गोवर्धन दास हाथ जोड़कर, गुरुजी दीवार के नीचे दब बकरी दब गई, जिसके लिए मुझे फांसी दी जा रही है, गुरुजी बचाओ। महंत, कोई चिंता नहीं, भाव चढ़ाकर सिपाहियों से, सुनो मुझे अपने शिष्य को अंतिम उपदेश देने दो। सिपाही उसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। गुरुजी चलो, चेले को चेले को कान में कुछ समझाते हैं। यानी महंत जी है जो जब गोवर्धन दास महात्मा जी को बुलाता है तो जो महात्मा जी होते हैं वो आ जाते हैं और कहते हैं उसे देखकर कि अरे बच्चा गोवर्धन दास, तेरी ये क्या दशा यानी हालत है। तो गोवर्धन दास कहता, हाथ जोड़कर कहता है कि गुरुजी दीवार के नीचे जो है बकरी दबकर मर गई, जिसके लिए जो है मुझे फांसी दी जा रही है, आप मुझे बचा लीजिए। महंत यानी महात्मा जी कहते हैं कि चिंता की कोई बात नहीं है। उसके बाद अपनी भौं चढ़ाकर जो है सिपाहियों से कहते हैं कि मुझे अपने शिष्य को जो है आखिरी उपदेश देना है। तो उसके बाद सिपाही जो होते हैं उसे छोड़ देते हैं, कुछ देर के लिए जो छोड़ देते हैं। और गुरुजी महा जी जो होते हैं उसके कान में कुछ कहते हैं गोवर्धन दास के। गोवर्धन दास, तब तो गुरुजी हम अभी फांसी चढ़ेंगे। महंत, नहीं बच्चा हम बूढ़े हैं, हमको चढ़ने दे। इस प्रकार दोनों हुज्जत करते हैं। सिपाही परस्पर चकित होते हैं। राजा, मंत्री और कोतवाल आते हैं। सजा। राजा, यह क्या गोलमाल है? सिपाही, महाराज चेला कहता है मैं फांसी चढ़ूँगा और गुरु कहता है मैं चढ़ूँगा, कुछ मालूम नहीं पड़ता कि क्या बात है। राजा गुरु से, बाबा जी बोलो आप क्यों, आप फांसी क्यों चढ़ना चाहते हैं? यानी गोवर्धन दास जब गुरु जी उनके बा का, उसके कान में कुछ कहते हैं तो गोवर्धन दास कहता है कि गुरु जी तब तो मैं ही फांसी चढ़ूँगा, मैं अभी हम जो है अभी फांसी चढ़ेंगे। तो बच्चा गुरु जी कहते हैं यानी महात्मा जी, नहीं बच्चा हम बूढ़े हैं, हमको फांसी चढ़ने दो। इस प्रकार जो दोनों में बहस तक होने लगती है, हुज्जत होने लगती है। और जो सिपाही होते हैं वो इस बात को जो है देख, इस बात को देख कर जो है चकित होते हैं, यानी कि आश्चर्य में आ जाते हैं। उसके बाद राजा और मंत्री और कोतवाल भी आ जाते हैं। फिर राजा कहता है कि ये क्या गोलमाल है? तो सिपाही कहते हैं कि राजा, चेला कहता है, मैं फांसी चढ़ूँगा और गुरु कहता है कि मैं फांसी चढ़ूँगा। कुछ मालूम नहीं पड़ा है कि यहाँ पर मामला क्या है या क्या बात हो रही है। राजा, गुरुजी आप बताइए बाबा जी गुरु जी से कहता है कि बाबा जी आप बताइए कि फांसी आप क्यों चढ़ना चाहते हैं? महंत, महाराज, इस समय ऐसी शुभ घड़ी है में जो मरेगा सीधा स्वर्ग जाएगा। मंत्री, तब तो हम फांसी चढ़ेंगे। गोवर्धन दास, नहीं, हम, हमको हुक्म है। कोतवाल, हम लटकेंगे, हमारे सबब से तो दीवार गिरी। राजा, चुप रहो सब लोग, राजा के जीते जी और कौन स्वर्ग जा सकता है? हमको फांसी चढ़ाओ, जल्दी से जल्दी जल्दी करो। राजा को नौकर लोग फांसी पर लटका देते हैं, पर्दा गिरता है। यानी महंत जी कहते हैं कि महाराज, इस समय ऐसी शुभ घड़ी है, यानी अच्छी अच्छा समय है कि जो और भी मरेगा वो सीधा जो है स्वर्ग में जाएगा। तो मंत्री कहता है कि तब तो हम फांसी चढ़ेंगे। उसके बाद गोवर्धन दास कहता है कि नहीं, मुझे फांसी देने का हुक्म है, इसलिए मैं फांसी पर चढ़ूँगा। फिर कोतवाल कहता है कि नहीं, हम फांसी पर लटकेंगे, हमारे सबब से जो है, हमारी वजह से, यानी सबब मतलब होता है वजह, यानी हमारी वजह से जो है दीवार गिरी है। उसके बाद राजा कहता है कि चुप रहो तुम लोग, क्योंकि अभी राजा के जीते जी कोई स्वर्ग नहीं जा सकता है, इसलिए हमको फांसी चढ़ाओ और जल्दी जल्दी करो। उसके बाद जो है राजा को फांसी पर लटका दिया जाता है, पर्दा गिर जाती है। यानी ये कहानी जो आपके यहीं पे ख़त्म होती है। इसके जो आपके लेखक थे भारतेंदु हरीश चंद्र थे। तो स्टूडेंट, आपका जो ये चैप्टर था यहीं पे कंप्लीट होता है। यानी इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जहाँ पर जो है बुद्धू लोग यानी कम अकल वाले लोग रहे, वहाँ पर रहना हमारे लिए जो है उचित नहीं है, चाहे भले ही वह हमारा वहाँ पर कितना ही फ़ायदा हो। क्योंकि आपने देखा जिस तरह गोवर्धन दास जो है खाने के लिए वहाँ पर रुकता है तो उसे जो है अपनी जान, उसके जान पे जो है संकट आ जाती है। उसी तरह जो हमें हमेशा हर चीज़ को ध्यान में रख कर ही कोई काम करना चाहिए और हमें हमेशा जो है समझदारी से काम लेना चाहिए। तो आप इस कहानी को अच्छी तरह पढ़िए और समझिए।